दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग प्रश्नावली 3.5 के प्रश्न संख्या 1 के तीसरे भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, निम्न रैखिक समीकरणों के युग्मों में से किसका एक अद्वितीय हल है, किसका कोई हल नहीं है या किसके अपरिमित रूप से अनेक हल हैं। अद्वितीय हल की स्थिति में उसे वज्रगुणन विधि से ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ भाग संख्या 3 दिया हुआ है और इससे हमें ये पता करना है कि इसका अद्वितीय हल है, कोई हल नहीं है या अपरिमित रूप से अनेक हल हैं। ठीक है, अगर अद्वितीय हल होगा तो इसे हमें वज्रगुणन विधि से ज्ञात करना है। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं कि इसके लिए कंडीशन क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं a1 बटा a2 बराबर नहीं है b1 बटा b2 के, तो केवल एक हल होगा यानी अद्वितीय हल होगा। a1 बटा a2 बराबर है b1 बटा b2 बराबर है c1 बटा c2। ठीक है, जब तीनों बराबर होगा तो अपरिमित रूप से अनेक हल होगा। फिर a1 बटा a2 बराबर होगा b1 बटा b2 के और बराबर नहीं होगा c1 बटा c2 के, तो कोई हल नहीं होगा। ठीक है, और हमारा प्रश्न कह रहा था कि अद्वितीय हल की स्थिति में इसे वज्रगुणन विधि से ज्ञात करना है। ठीक है, तो आइए चेक कर लेते हैं। लिखेंगे हल, पहले प्रश्न को लिख लेते हैं। ठीक है, 3x minus 5y बराबर 20, सेकेंड समीकरण है 6x minus 10y बराबर 40। ठीक है, अब इस समीकरण का तुलना रैखिक समीकरण के व्यापक रूप से करेंगे। ठीक है, तो लिखेंगे दिए गए समीकरण का तुलना रैखिक समीकरण का व्यापक रूप से करने पर, व्यापक रूप से करने पर। ठीक है, तो व्यापक रूप क्या है देख लेते हैं। Ax plus by plus c बराबर 0, फिर है ax plus by plus c बराबर 0। ठीक है, ऊपर वाले में एक एक लिखेंगे, ठीक है, और नीचे वाले में दो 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 लिखेंगे। ठीक, अब यहाँ आप देख सकते हैं कि बराबर से पहले तीन पद हैं, ठीक है, और बराबर के बाद क्या है, शून्य है। ठीक है, लेकिन जो सवाल दिया गया है इसमें बराबर के बाद अंक है, ठीक है, बराबर के बाद शून्य नहीं है। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, बराबर से पहले कर लेंगे। क्या है, 3x minus 5y, ठीक है, और बराबर के बाद 20 है तो इसको बराबर से पहले करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो प्लस का 20 है तो क्या हो जाएगा, माइनस का 20, इसको मानेंगे समीकरण 1। ठीक है, सेकेंड समीकरण है 6x minus 10y बराबर के बाद प्लस 40 है, बराबर से पहले क्या हो जाएगा, माइनस का 40। ठीक है, साइन चेंज हो जाता है। अब यहाँ क्या करेंगे, a1 b1 c1 का मान निकालेंगे। ठीक है, तो a1 बराबर b1 बराबर c1 बराबर a2 बराबर b2 बराबर c2 बराबर, ठीक है। अब यहाँ a1 x है, ठीक है, तो x के जगह क्या है, x है, तो a1 का मान क्या है, 3 हो जाएगा, ठीक। यहाँ क्या है, b1, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं b1 y है और y के जगह y है, तो b1 का मान क्या होगा, माइनस का 5, ठीक है, ये साइन के साथ हो जाएगा माइनस का 5, ठीक है। c1 का मान क्या है, माइनस का 20। इसी प्रकार a2, देखिए a2 x है, x के जगह x है, a2 का मान क्या हो जाएगा, 6। b2, तो b2 y, y के जगह y है, b2 का मान कितना है, माइनस का 10। c2, तो c2 का मान क्या है, माइनस का 40, ठीक है। अब इसका अनुपात ज्ञात करेंगे तो लिखेंगे a1 बटा a2 बराबर a1 का मान कितना है, 3 और a2 का मान है 6, 3 एकम 3, 3 दूना 6 यानी 1/2, ठीक है। इसके बाद b1 b2 करेंगे बराबर b1 का मान है माइनस का 5 और b2 का मान है माइनस का 10, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, 5 एकम 5, 5 दूना 10 यानी 1/2। इसके बाद c1 c2 करेंगे, c1 c2, ठीक है, तो c1 का मान कितना है, माइनस का 20 और c2 का मान है माइनस का 40, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, 20 एकम 20, 20 दूना 40 यानी 1/2, ठीक है। यहाँ a1 बटा a2 कितना है, 1/2, b1 बटा b2 का मान भी 1/2 है और c1 बटा c2 का मान भी 1/2 है, यानी तीनों पद बराबर है। तो लिखेंगे अतः a1 बटा a2 बराबर है b1 बटा b2 के और बराबर है c1 बटा c2 के, ठीक है। जब तीनों बराबर होता है तो अपरिमित रूप से अनेक हल होता है, तो लिखेंगे इसलिए समीकरण का अपरिमित रूप से अनेक हल है। देखिए हम लोग फिर से समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया है, जो समीकरण दिया हुआ था उसको लिख लिया है। इसके बाद इस समीकरण का तुलना रैखिक समीकरण के व्यापक रूप से किए हैं, ठीक है। तो a1x b1y plus c1 बराबर 0, a2x plus b2y plus c2 बराबर 0, ठीक है। अब इसको क्या करना है कि इसके रूप में लिखना है। इसके रूप का मतलब यह है कि बराबर के बाद क्या है, शून्य लगा हुआ है, तो इसको क्या करेंगे कि इसमें भी बराबर के बाद शून्य लगाएंगे, ठीक है। और बराबर के बाद जो संख्या है उस संख्या को बराबर से पहले कर लेंगे, ओके। तो यहाँ हमने कर लिया इसको। इसके बाद इसमें से a1 b1 c1 a2 b2 c2, ठीक है, इसका मान यहाँ से खोज कर लिख लेना है, ठीक है। और बहुत ही सिंपल है। देखिए a1x, तो x के जगह x है तो a1 का मान क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा। b1y, तो y के जगह y है तो b1 का मान क्या हो जाएगा, माइनस का 5 हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार हम लिख लिए। इसके बाद क्या करेंगे, इसका अनुपात ज्ञात करेंगे। तो a1 बटा a2 बराबर क्या है, 1/2, b1 बटा b2 बराबर 1/2 आ गया, ठीक है, और c1 बटा c2 भी 1/2 आ गया। जब तीनों पद बराबर हो जाता है तो इस समीकरण का अपरिमित रूप से अनेक हल हो जाता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो unlock study के प्ले लिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।